हेलो बच्चों, relativmotion एक ऐसा टॉपिक है जिसमें बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम आती है। क्या आपको भी आती है? तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ आपकी क्या प्रॉब्लम है, और एंड में देखना कि आपकी प्रॉब्लम्स ये वीडियो देख के सॉल्व हो गई है या नहीं हुई है। तो लेट अस स्टार्ट। तो relativmotion में सबसे पहले तो आपको फॉर्मूलेस बाय हार्ट पता होने चाहिए, और इसके बहुत सारे फॉर्मूले है ही नहीं, इसका एक ही फॉर्मूला है। अगर मैं बोलता हूं let us से फॉर एग्जांपल मेरे पास एक ऑब्जर्वर है और वो इस डायरेक्शन में जा रहा है, let us say this is VO, O for observer, और वो कोई चीज देख रहा है, let us से वो इस तरफ जा रही है, वो चीज कोई भी चीज ऑब्जेक्ट वो इस तरफ जा रहा है, let us say this is velocity of that point, कोई भी एक पॉइंट है और इस पॉइंट को ये ऑब्जर्वर देख रहा है। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि फॉर्मूला क्या यूज करना है। उसका फॉर्मूला बहुत सिंपल होता है। हम किसे देख रहे हैं? तो हम पॉइंट को देख रहे हैं, हम पॉइंट को देख रहे हैं। कौन देख रहा है? ऑब्जर्वर देख रहा है। तो विथ रिस्पेक्ट टू ऑब्जर्वर तो वो हो जाएगा velocity of point minus velocity of observer. तो सबसे पहले आप ये फॉर्मूला यूज करोगे, वेरी इंपॉर्टेंट। अब उसके बाद बहुत बार ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ ऐसे डायरेक्शंस दे देते हैं और बोलते हैं बताओ उसकी डायरेक्शन कहाँ होगी, east of north, north of east, है ना, एंगल्स देते हैं और ऐसा कंफ्यूज करने वाले ऑप्शंस होते हैं। तो सबसे पहली स्टेप आपकी ये है कि आपको लिखना है किसकी वेलोसिटी हम फाइंड कर रहे हैं। जैसे इस पॉइंट की वेलोसिटी फाइंड कर रहे हैं, किसके रिस्पेक्ट में फाइंड कर रहे हैं, कौन देखने वाला है, ऑब्जर्वर देखने वाला है। तो velocity of point minus velocity of observer, ऐसा पहले लिख लेने का इस फॉर्म में। फिर, फिर ये दो वेलोसिटी वेक्टर्स को हमें टेल टू टेल ज्वाइन करना है। लेट अस से हमने देखा कि ऑब्जर्वर इस तरफ जा रहा है, ऑब्जर्वर इस तरफ जा रहा है, और वो जो पॉइंट है ऑब्जेक्ट जिसको वो देख रहा है वो नीचे की तरफ जा रहा है, तो उनको ज्वाइन कर दो tail to tail. This is velocity of the point. इसके बाद आप क्या करोगे, अब मुझे बताओ इसकी वेलोसिटी फाइंड की जा रही है, इसकी वेलोसिटी फाइंड की जा रही है, कौन देख रहा है, ये देख रहा है, मतलब इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया, देखो वीपी में से वीओ सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो वेक्टर सब्ट्रैक्शन में एक चीज याद रखना है कि जो वेक्टर आप पहले लिखते हो ये आप जो रिजल्टेंट है वो उसके तरफ ड्रॉ करोगे। जैसे इसकी वेलोसिटी फाइंड की जा रही है तो आंसर उसके तरफ होगा ये बाय, तो इसको कहेंगे velocity of point with respect to observer. देख कौन रहा है, ये देख रहा है, किसे देख रहा है, उसे देख रहा है, तो वो उस तरफ होगा वेक्टर। ये छोटी सी बात बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर से एक बार एक एग्जांपल लेते हैं। अगर आपको ये समझ में नहीं आया होगा तो इतने पार्ट को फिर से देखो और कमेंट सेक्शन में बोलो कि सर मुझे और एक बार देखना पड़ा। ओके, चलो एक क्वेश्चन देता हूं मैं आपको। मान लो मेरे पास let us से एक रेन है, rain rain vertically downward fall हो रही है, रेनफॉल ऐसे हो रही है, और एक ऑब्जर्वर आगे की तरफ भाग रहा है, एक ऑब्जर्वर आगे की तरफ भाग रहा है। तो मुझे बताओ उस इंसान के लिए रेनफॉल किस डायरेक्शन में होगी?
तो हमें फाइंड करना है वेलोसिटी ऑफ रेन। देखो जिसकी वेलोसिटी फाइंड करनी है उसको पहले लिखने का। कौन देख रहा है? मैन देख रहा है, तो with respect to the man ये हमें फाइंड करना है। सिंपल, किसको फाइंड करना है उसको पहले लिखो, जिसके रिस्पेक्ट में फाइंड करना है उसको बाद में लिखो, और लिखो velocity of rain minus velocity of man. इसके बाद दो वेक्टर्स को टेल टू टेल ज्वाइन कर दो। वेलोसिटी ऑफ रेन किधर है? नीचे। वेलोसिटी ऑफ मैन किधर है? आगे। अब दो तरीके से देखते हैं। सबसे पहले वेक्टर सब्ट्रैक्शन का रूल, जो वेक्टर हम पहले लिखते हैं आंसर उसके तरफ होता है, तो आंसर है इसके तरफ, तो उसको इंसान को रेन इस तरफ दिखेगी, this is velocity of rain with respect to man. या कॉमन सेंस, कौन देख रहा है? ये देख रहा है, किसे देख रहा है? इसे देख रहा है, तो डायरेक्शन इस तरफ होगी। और फिर उसके बाद क्या है? उसके बाद तो बहुत सिंपल है, ये एंगल आप फाइंड कर सकते हो, यहाँ का ये एंगल आप फाइंड कर सकते हो, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट करके टैन थीटा यूज कर सकते हो और एंगल फाइंड कर सकते हो। चलो और, और एक एग्जांपल देता हूं। मान लो आ, एक आ, बच्चा है ए, ए, ए इंसान है, वो एक, वो ईस्ट की तरफ जा रहा है 5 मीटर पर सेकेंड के स्पीड के साथ, 5 ईस्ट की तरफ जा रहा है 5 मीटर पर सेकेंड के वेलोसिटी से, और वो एक एरोप्लेन देख रहा है या फिर एक कार देख रहा है, कार, और वो कार जो है वो कार की वेलोसिटी है 10 मीटर पर सेकेंड नॉर्थ के तरफ। अब वो बच्चा जो है ए, उस कार को देख रहा है, तो उस कार की डायरेक्शन उसके रिस्पेक्ट में क्या होगी? तो फिर से एक बार सोचते हैं, किसकी वेलोसिटी फाइंड करनी है? कार की वेलोसिटी फाइंड करनी है। किसके रिस्पेक्ट में फाइंड करनी है? इंसान के रिस्पेक्ट में फाइंड करनी है। तो फॉर्मूला क्या होगा? Velocity of car minus velocity of A. अब कार किस तरफ जा रही है? कार जा रही है नॉर्थ की तरफ, नॉर्थ की तरफ कार जा रही है। मैन किधर जा रहा है? ईस्ट की तरफ, ईस्ट की तरफ मैन जा रहा है, है ना। ओके, एक मिनट बच्चों, मेरा फोन बज गया तो मैं इसको साइलेंट कर देता हूं। चलो मिनट, हाँ ओके। अब हमें किसकी वेलोसिटी फाइंड करनी है? तो हमें वेलोसिटी फाइंड करनी है कार की, किसके रिस्पेक्ट में? मैन के रिस्पेक्ट में। तो आंसर होगा उसके। अब मुझे तो ये वाली डायरेक्शन किस तरफ है, अब इसको ना अलग से आप ड्रॉ करो, कंफ्यूज, कंफ्यूजन कम करने के लिए। ये आंसर है ना, तो वो इधर ड्रॉ कर लो, सिंपल है, ये एंगल आप फाइंड कर सकते हो, थीटा, ये एंगल फाइंड कर सकते हो ना, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट करके, tan theta करके, है ना, कर सकते हो। और फिर इस एंगल को कैसे लिखोगे, और मान लो ये एंगल थीटा है, है ना, जो भी होगा, कुछ भी एंगल हो सकता है, है ना। फाइंड कर लेते हैं, लेट से कार की वेलोसिटी है 10 और ये है 5, तो tan theta अगर यूज किया तो opposite upon adjacent that is 2, तो थीटा आ जाएगा tan इनवर्स ऑफ 2। तो ये जो एंगल है वो tan इनवर्स ऑफ 2 है, tan इनवर्स ऑफ 2। तो हम बोलेंगे कैसे इसको, तो रेफरेंस हम ईस्ट को मानते हैं, चलो रेफरेंस ये ईस्ट नहीं वेस्ट है, रेफरेंस वेस्ट को मानते हैं, ये रेफरेंस वेस्ट को मानते हैं। तो हम बोलेंगे ये डायरेक्शन को कैसे बोलेंगे, tan inverse of 2 north of west, west के नॉर्थ को है तो west north of west. But अगर आप बोलते हो सर मुझे ये एंगल फाइंड करना है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, तो रेफरेंस नॉर्थ है और नॉर्थ के वेस्ट को है तो west of north, north reference है उसके वेस्ट में तो वेस्ट ऑफ नॉर्थ। तो आप ये एंगल भी फाइंड कर सकते हो, ये एंगल भी फाइंड कर सकते हो। आप बोलोगे सर हमें कैसे पता चलेगा, तो ऑप्शन देखना है और ऑप्शन देख के आप बता सकते हो। ओके, तो ये बहुत ही सिंपल सी ट्रिक थी, relativmotion में आप ये कॉन्सेप्ट यूज कर सकते हो एंड I guarantee इस ट्रिक के यूज से आप relativmotion को थोड़ा इजीली सॉल्व कर पाओगे। ओके, तो एक क्वेश्चन देता हूं और फिर लेक्चर इस पॉइंट को खत्म करता हूं और इसका आंसर कमेंट सेक्शन में देना, आ, जिसका आंसर सही आएगा किसी एक को मैं प्राइज दे दूंगा, कैसे दूंगा वो देख लेंगे और प्राइज दे दूंगा पक्का, ठीक है। ओके, सवाल है कि the rain is falling in this direction, the rain is falling in this direction at an angle of 30 और उसकी वेलोसिटी है 10, let us 10 नहीं 4 मीटर पर सेकेंड। तो सवाल है इंसान कितने स्पीड से भागेगा, इंसान कितने स्पीड से भागेगा कि उसको ये रेनफॉल वर्टिकली दिखनी चाहिए। The man should see the rainfall falling vertically. Rain तो आगे की तरफ जा रही है ऐसे, बट इंसान को लगना चाहिए वो वर्टिकल है, तो इंसान ने कितने स्पीड से भागना चाहिए। बहुत ही सिंपल है, इसको सॉल्व करो और मुझे बताओ, ठीक है। वीडियो कैसा लगा मुझे बताओ, और कौन से पॉइंट्स है जिसमें आपको short tricks और इजी वे में क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका जानना है वो कमेंट सेक्शन में लिखो, अगला वीडियो उसके ऊपर बनाऊंगा, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर करो और लाइक जरूर करना, ठीक है। Thank you so much.